तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे आप pvc aadhaar card online order कर सकते हैं। बड़ा ही सिंपल है, बड़ा ही आसान है, सिर्फ दो मिनट का टाइम लगेगा और आप जो है PVC aadhaar card जो है पंद्रह दिनों के अंदर जो है आपके घर में होगा। तो PVC aadhaar card क्या होता है, जैसे कि एटीएम कार्ड होता है, जैसे कि क्रेडिट कार्ड होता है, ठीक उसी प्लास्टिक पर जो है आपका आधार कार्ड प्रिंट होकर आ जाएगा। पहले भी PVC aadhaar card यानी कि हार्ड प्लास्टिक पे जो है आधार कार्ड आते थे, लेकिन वो इतने सेफ नहीं होते थे, ना ही उसमें कोई सिक्योरिटी दी जाती थी। जैसे कि आप मेरे हाथ में कार्ड देख सकते हैं, ये मैंने दो साल पहले दुकान से एक निकलवाया था, लेकिन ये इतना इफेक्टिव नहीं है। अगर मैं सिम भी लेने जाता हूँ, जो इसमें क्यूआर कोड दिया है वो भी तक स्कैन नहीं होता था और इतना इफेक्टिव भी नहीं था और इसमें कोई होलोग्राम भी नहीं था। लेकिन अब जो आधार कार्ड है मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने इसको ऑर्डर करा था जो कि अब आ गया है। मैं इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये देख सकते हैं कितनी हार्ड प्लास्टिक में बना है और कितना मजबूत है और इसमें होलोग्राम भी दिया हुआ है। ये पूरी तरह एकदम सेफ है, सरकार की तरफ से इसको इशू करा जा रहा है, ऑफिशियल वेबसाइट से ये आता है। सिर्फ आपको पचास रुपये फ़ीस देना होगी और जो है ये कार्ड जो है पंद्रह दिनों के अंदर जो है आपके घर पर आ जाएगा। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए हम डायरेक्ट पॉइंट पे चलते हैं और देखते हैं कि इसको कैसे ऑर्डर करना है। तो सबसे पहले हम गूगल पर आकर जो है आधार कार्ड की वेबसाइट डालेंगे, U I D A I dot government dot in पर जाकर हम इसको क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं कि यू आई डी ए आई की साइट ओपन हो गई। उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा है माई आधार। माई आधार का जाने के बाद आप जो है गेट आधार पर क्लिक करेंगे। गेट आधार पे क्लिक करने के बाद आप नीचे आएंगे, ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड जैसे ये देखिए लिखा हुआ है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो है आप अपना आधार नंबर डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल दिया। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे इंटर सिक्योरिटी कोड लिखा है, यानी कि जो यहाँ पे ये लिखा हुआ है जी एट वाई डब्ल्यू के, वहीं पे आप ये डाल देंगे। अगर आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड है तो यहाँ पे आप आके सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि my mobile number is not registered. उसके बाद यहाँ पे आप टिक लगा देंगे। टिक लगाने के बाद यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। तो मेरा मोबाइल नंबर जो है रजिस्टर्ड है आधार कार्ड में, तो मैं यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। और ओटीपी आने के बाद जो है हम यहाँ पे नीचे आकर अपना ओटीपी डाल देंगे। उसके बाद जो है टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको यहाँ पे टिक लगा देंगे। टिक लगाने के बाद जो है यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रीव्यू दिखाने लगता है कि आधार कार्ड कैसा आएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पे फ्रंट साइड लिखी है कि फ्रंट साइड ऐसी होगी और यहाँ पे बैक साइड लिखी है, यानी कि आधार कार्ड की जो बैक साइड होगी वो ऐसी होगी। अब हम नीचे आएंगे, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि मेक पेमेंट लिखा है। मेक पेमेंट पर हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे।
पेमेंट के लिए आप डेबिट क्रेडिट कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, नेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे यूपीआई का यूज़ कर सकते हैं। मैं डेबिट कार्ड का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे आप अपना कार्ड नंबर डाल देंगे और यहाँ पे जो एक्सपायरी लिखी होती है कार्ड नंबर के नीचे वो लिख देंगे। और यहाँ पे जो है सीवीवी यानी कि कार्ड के पीछे सीवीवी लिखी होती है थ्री डिजिट की, वो यहाँ पे डाल देंगे। और यहाँ पे जो कार्ड पे नेम होगा वो यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे प्रोसीड लिखा है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे ओटीपी आ गया है, ओटीपी डाल देंगे। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं कि मेरा आधार कार्ड जो है ऑर्डर हो चुका है। यहाँ पे पूरी रिसिप्ट आ चुकी है, एसआरएन नंबर लिख के आ रहा है, रिसिप्ट नंबर लिख के आ रहा है। इसको जो है आप यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस रिसिप्ट को आप डाउनलोड कर लीजिएगा। आप इससे जो है अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, आपके आधार कार्ड का स्टेटस कैसा है।
तो स्टेटस चेक करने के लिए हम UIDAI की वेबसाइट पे आएंगे और इंटर कर देंगे। वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन लिखा है माई आधार, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लिखा है गेट आधार, इस पर क्लिक करेंगे। गेट आधार पे क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि check Aadhaar PVC card status लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद जो है यहाँ पे एसआरएन नंबर डाल देंगे जो आपको रिसिप्ट में मिला था। यहाँ पे एसआरएन नंबर यहाँ पे डाल देते हैं। एसआरएन नंबर डालने के बाद जो है यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डाल देंगे नीचे। अब यहाँ पर जो है कैप्चा डाल देंगे। कैप्चा यानी कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है Z H five H X वो लिख देंगे। उसके बाद जो यहाँ पे लिखा है चेक स्टेटस, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। स्टेटस ओपन हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं कि पेमेंट सक्सेसफुल यहाँ पे दिखा रहा है और यहाँ से जो है आप ये स्लिप डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस लाता रहता हूँ।